खुद पर भवरोसा आत्मविस्वास यह साणी सद्ड ना जाने आपने कित्नी बार सुना होगा पर आज मैं आपके साथ कुछ आसी बातों को स्यर करने जा जो आपको खुद पर भरोसा करना सीखा देगी और अगर आपने खुद पर भरोसा करना सीख लिया तो आपके पास वो ताकत आ जाएगी जिससे आपको कोई रोक नहीं पाएगा आप खुदी सोचो ना जब किसी की उम्र 65 साल हो जाती है तो वो इनसान अपने बारे में कया सोचता होगा अब मेरी उम्र हो गई है मैंने जिंदगी बर काम किया अब मुझसे कुछ नहीं होगा और अब मैं जिंदगी के आखरी कुछ पल बस आराम करूँगा पर भरोसे की ताकत इनसान को क्या कुछ नहीं करवा सकती जब इस महिला की उम्र 65 साल हुई तो उन्होंने ये सोचा कि इंसान इस उम्र में क्या कुछ नहीं कर सकता और अराम करने की बजाए इन्होंने इस उम्र में इतिहास रचने का सपना देखना सुरू कर दिया और इनकी जिद्धी सोच और पागलपन ने वो करनामा कर दिखाया जिसके पूरी दुनिया मिसाल मानती है 65 से 95 साल की उम्र में इन्होंने मौंट विटनी, मौंट फूजी और कितने ही पाहर चड़ डाले और ये कारनामा उन्होंने एक बार नहीं बलकि 23 बार करके दिखाया मैं बात कर रहा हूँ हॉल्डर क्रुक्स की जिनने आज दुनिया ग्रैंडमा विटनी के नाम से भी जानती है क्योंकि दोस्त जब इन्सान के अंदर खुद पर भरोसे की आग जाग जाती है ना तो वो आग उस इन्सान को अपने सपने को पूरा करने पर मजबूर कर देती है इसलिए दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है खुद पर भरोसा करना क्योंकि ये दुनिया का असूल है वो तुम पर हैसेगी तुम्हें गिराने की कोसिज भी करेगी यहां तक कि तुम्हें रोकने की भी कोसिज करेगी पर तुम्हारा आत्म विस्वास ही इन सबी तकलीफों से लड़कर तुम्हें जीतने में मदद करेगा मालो तुम्हारे पास आखे तो है पर तुम कुछ देखी नहीं सकते और जब तुम कुछ देखी नहीं सकते तो तुम सपने क्या देखोगे यहां तक कि लोग तो तुम्हें ये भी बोलेंगे कि एक अंधा इंसान अपने जिंदगी में क्या कर लेगा जिसके जिन्दगी में सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है और ऐसा ही कहानी एक ऐसे इनसान की है जो बचपन से ही अंधा है और साथ में गरीब परिवार में इसका जन भी हुआ है लेकिन इसमें पढ़ने की ऐसी भूग थी कि ये कई किलोमेटर पैदल चलकर इसकूल पढ़ने जाता पर अंधे होने की वज़े से इसे कोई बात तक नहीं करता जिसकी वज़े से इसे ये लगने लग गया कि दुनिया का सबसे बदकिस्मत बच्चा मैं ही हूँ और मैं अपनी जिन्दगी में कुछ नहीं कर सकता क्यूंकि आसपास के लोगों ने इसे ऐसा सोचने पर मजबूर कर दिया था कि एक अंधा इंसान अपनी जिन्दगी में कुछ नहीं कर सकता और इसका भरोसा खुद पर से उटने ही लगा था कि एक दिन इसने ये सोचा कि ये अपनी बाकी की जिन्दगी ऐसे ही नहीं काटेगा और उसने कसम खा लिया कि अपनी जिन्दगी को बदल करी रहेगा और टेंथ के बाद अंदे होने की वज़े से इसे किसी भी कॉलेज में एडमीशन नहीं मिला तो इसने बोड़ पर ही केस कर डाला और कीज जीत कर 98% लाकर 12 में टॉप किया और MIT United States से graduation कम्प्लीट किया और फिर भारत आकर Boland Industries के नाम से एक कमपनी खोली जिसकी valuation अस देर सो करोर से भी ज़ादा है दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ स्रीकान बोला की जिनोंने अपने जैसे हजारों लोगों को रोजगार दिया और कितने ही लोगों की जिन्दगी सवार दी पर दोस्त तुम जानते हो इनमें इतनी ताकत इतना आत्म विस्वास आता कहां से क्योंकि इन्हें खुद पर भरोसा होता है और यही भरोसा हमारा खुद पर से उठ चुका है हो सकता है हमने बीते हुए वक्त में कुछ ऐसी गलतीयां कर दी हो कुछ गलत फैसले ले ली हो जिसकी वज़े से हमें कई बार हार का सामना करना पड़ गया हो हमें कई बार सरमिंदा भी होना पड़ गया हो और लोगों ने हमें बार बार बोला होगा कि यह निकम्मा है और अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर सकता और हमने इनी सब बातों को सच मान लिया और एक्शन लीना ही बंद कर दिया यह सोच कर कि हम अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएंगे तो क्या फाइदा है सुरुआत करने का जब हमें पता ही है कि हमें हार का सामना करना पड़ेगा क्योंकि हम कभी जीती नहीं सकते हैं और यही सोच तुम्हारी बिलीफ सिस्टम को कमजोर कर रही है तुम्हें अंदर से खोकला बना रही है और इसे मजबूत करने के लिए तुम्हें खुद पर भरोसा करना होगा और खुद पर भरोसा करने के लिए तुम्हें अपने आप से कुछ सवाल पूछने होगे कि अगर मैंने अपनी सोच को नहीं बदला तो मेरी आने वली जिन्दगी बरबाद हो जाएगी क्या होगा उन लोगों का जिने काफी उम्मीदें मुझसे खास करके मेरे माता और पिता को क्या होगा मेरा और मेरे उन सपनों का जो मेरी सोच की वज़े से मुझे आगे बढ़ने से रूक रही है और अगर तुमने इन सवालों का जवाब ढून निकाला तो तुमारा खुद पर भरोसा जाग जाएगा और जिस दिन तुमारे अंदर भरोसे की आग जल गई तो तुम वो सब कुछ कर सकते हो जिसके लिए तुम जीना चाते हो जिसका तुम हर दिन सपना देखते हो क्यूंकि तुम वो इनसान हो जो कुछ भी कर सकता है हर तकलीफों से लड़ सकता है हर परिशानियों का सामना कर सकता है बस करना तुमें ये है कि तुमें डर्यों इस सोच को आज ही खत्म कर देना है और नई सोच के साथ उचाईयों को छूना है क्योंकि दोस्त तुम कर सकते हो हाँ तुमने सही सुना तुम कर सकते हो